वीडियो है वो ड्यू सोल एडमिशन के ऊपर है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ ड्यू सोल यानी school of open learning distance mode पर। यहाँ पे बिलिस कोर्स की बात करूँगा, bachelor of library and information science course के एडमिशन 2023 के स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे बात करूँगा कोर्स की ड्यूरेशन कितनी रहने वाली है, कोर्स कितने साल के लिए होता है, फीस स्ट्रक्चर कितना है, फीस कितनी होती है साल की, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कौन अप्लाई कर सकता है और डॉक्यूमेंट कौन कौन से रिक्वायर है at the time of admission. और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर स्टार्ट हो चुका है, तो लास्ट डेट क्या है, सारी मैं यहाँ पे आपकी क्वेरी सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं यहाँ बात कर लेता हूँ एडमिशन। एडमिशन रिलेटेड इन्फॉर्मेशन में यहाँ मैं बात करूँ तो 14 जून से आपके स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग यानी ड्यू सोल के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त 2023 यानी 31 अगस्त 2023 से पहले आप सभी को रजिस्टर मतलब क्या नाम है एडमिशन लेना है अगर बिलिस कोर्स के अंदर, तो 31 अगस्त 2023 इसकी लास्ट डेट है। अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ, ये पूरी जो डिटेल है मैं आप लोगों को बता दूँ, ये मैं प्रोस्पेक्टस से उठा कर दे रहा हूँ आप लोगों को। ठीक है, तो यहाँ पे ड्यूरेशन क्या है, bachelor of library and information science course की, बिलिस कोर्स की, तो टोटल ड्यूरेशन जो है वो वन ईयर है। जो total duration of course will be one year, ठीक है, इन इन टू टू सेमेस्टर, यानी दो सेमेस्टर होंगे एक साल में, एक फर्स्ट छः महीने का, दूसरा सेमेस्टर छः महीने का, एक साल का कोर्स है। अब यहाँ पे कुछ बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं, the maximum period three year, तो ये इसका मतलब क्या है, अगर इन केस आप लोग फेल हो जाते हो बिलिस कोर्स के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर, तो आप लोग दोबारा से एग्जाम दे सकते हो, यानी पूरी तरीके से आप मान सकते हो बिलिस कोर्स जो है आप लोग यानी bachelor of library and information science course आप लोग तीन साल के अंदर कंप्लीट कर सकते हो। ठीक है, और रीअपियर हो सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आपकी इवन सेमेस्टर में बैक आती है तो आप इवन सेमेस्टर में पेपर दोगे, ओड सेमेस्टर में आपकी बैक आती है तो ओड सेमेस्टर में पेपर दोगे। बैक का मतलब होता है, देखो फेल और बैक में थोड़ा फ़र्क होता है। फेल मतलब परमानेंट फेल हो गया, दोबारा से रीअपियर हो रहा है उसमें, लेकिन ऐसा यहाँ पे आपके लोग आप लोग की बैक लगती है। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ एडमिशन की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन अप्लाई कर सकता है, तो वो कैन अप्लाई, तो ऑल इंडिया जो है, ऑल ओवर इंडिया यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जित अगर आप यूपी, बिहार जहाँ से भी हो, सब स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं है कि ड्यू सोल के अंदर सिर्फ जो है, ड्यू सोल के अंदर जो सिर्फ दिल्ली वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ऑल ओवर इंडिया अप्लाई कर सकते हैं। Admission is also open to Indian national working in Indian mission. ठीक है, तो यहाँ पे बेसिकली एनआरआई वगैरह भी एडमिशन ले सकते हैं, फॉरेन स्टूडेंट्स भी एडमिशन ले सकते हैं। एग्जाम, लेकिन आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, examination centre at Delhi only. जब आप लोगों का फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर का पेपर होगा तो वो दिल्ली में ही कंडक्ट होगा, तो आपको दिल्ली आना पड़ेगा। ठीक है, अगर आप बिहार से हो तो दिल्ली आना पड़ेगा पेपर देने के लिए। Admission is also open to Indian nations, ठीक है, यहाँ पे इंडियन नेशन के लिए भी ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए भी बेसिकली, अब बेसिकली यहाँ मैं बात करता हूँ कैंडिडेट सीकिंग एडमिशन। अब यहाँ पे आप लोग अगर एडमिशन लेना चाहते हो तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, बेसिकली आप तो ऑल ओवर इंडिया होने चाहिए। दूसरी, अगर आपको बिलिस कोर्स करना है तो ग्रेजुएशन होनी चाहिए आपके पास किसी भी कोर्स में। आप लोग बीएससी हो, बीए हो, बीकॉम हो, मतलब ग्रेजुएशन एक डिग्री होनी चाहिए आपके पास, और किसी भी यूनिवर्सिटी से, किसी भी यूनिवर्सिटी से, बस ये शर्त है कि वो रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए यूजीसी से, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। मतलब एक तरीके से हम ये ये ऑथेंटिक यूनिवर्सिटी होनी चाहिए, अब आप लोग इतना समझ सकते हो, ठीक है। लेकिन ग्रेजुएशन यहाँ पे कंपलसरी है, अगर आप ग्रेजुएट हो गए हो तो बिलिस कोर्स के अंदर अप्लाई कर सकते हो थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त से पहले। अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ डॉक्यूमेंट आप, आपको कौन कौन से लगाने पड़ेंगे जब आप अप्लाई करोगे बिलिस कोर्स के अंदर। तो बेसिकली यहाँ पे सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको क्लास टेंथ की marksheet and certificate and marksheet, ठीक है, और डेट ऑफ बर्थ उसमें मेंशन होता है। तो आप लोग क्लास टेंथ की मार्कशीट और सर्टिफिकेट अपलोड करोगे, ट्वेल्थ की मार्कशीट और सर्टिफिकेट अपलोड करोगे, जो यहाँ पे इन्होंने दस के बी से दो सौ के बी के बीच में होनी चाहिए, पी डी एफ या J B G J P G format में, ठीक है। आप लोगों के पास ग्रेजुएशन की मार्कशीट लगानी है, ग्रेजुएशन एंड प्रोविजनल सर्टिफिकेट या प्रोविजनल डिग्री भी आप लोगों को लगानी पड़ेगी। तो तीन चीज़ ये बहुत कंपलसरी है, ठीक है। बाकी चौथी चीज़ है रिसेंट फोटोग्राफ, आपका अभी का फोटोग्राफ होना चाहिए, ऐसा नहीं कि चार साल पहले का लगा रही हो। रिसेंट फोटोग्राफ होने चाहिए, सिग्नेचर आपके खुद के होने चाहिए क्योंकि वो वेरिफिकेशन होता है, ठीक है। तो ये आपके पाँच हैं, सिग्नेचर, फोटोग्राफ, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, प्रोविजनल सर्टिफिकेट या डिग्री हो गई, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी चाहिए आपकी क्लास ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट की और मार्कशीट की, और क्लास टेंथ की चाहिए। तो ये पूरा एक फॉर्मेट है। और अगर आप देखो पी डब्ल्यू बी डी से बिलोंग करते हो तो आप लोग सर्टिफिकेट उसका लगा सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ कंपलसरी नहीं है। अगर आप जनरल से बिलोंग करते हो तो ठीक है, और अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो उसका लगा सकते हो। फीस स्ट्रक्चर की बात करूँ, देखो यार यहाँ पे ऑल ओवर जो फीस है, यहाँ पे अगर मैं पूरी फीस की बात करूँ तो नौ हज़ार एक सौ सत्तर रुपये इसकी फ़ीस है, नौ हज़ार एक सौ सत्तर। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, दो हज़ार बीस रुपये, दो हज़ार बीस रुपये ये जो आपकी फ़ीस है ये फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर के एग्जामिनेशन फ़ी ने फ़ी है, यानी जब आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होगा तो ये अभी ही फ़ीस आपसे ले रहे हैं। तो अभी आप लोगों की दो हज़ार बीस रुपये फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर की फ़ीस है, जो आप लोगों को एनुअल फ़ी के साथ यहाँ पे देनी पड़ती है। अगर आपका जब एग्ज़ाम होगा तो आप उस आपको एग्जामिनेशन टाइम पे कोई फ़ी पे नहीं करनी, डायरेक्ट आप लोगों का एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएगा विदाउट एनी रजिस्ट्रेशन फ़ी, ठीक है, मतलब एग्जामिनेशन फॉर्म की। यहाँ पे फ़ी है एक हज़ार रुपये। यहाँ पे फिर यूनिवर्सिटी ये सब आप पढ़ सकते हो, ये जितना फंड है सैंतीस सौ रुपये, कॉलेज की फैसिलिटी सर्विस चार्ज वगैरह के लिए। तो नौ हज़ार एक सौ सत्तर रुपये टोटल आपकी वन ईयर की फ़ीस है बिलिस कोर्स की, ठीक है। और बाकी और कुछ नहीं है, यहाँ पे मैंने सारी चीज़ आपकी डिटेल में बात कर ली है। तो आप सभी लोग अप्लाई कर सकते हो इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस से पहले, तेईस से पहले सभी लोग आप अप्लाई कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन का लिंक मैं जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और बाकी अगर आपकी कोई क्वेरी है बिलिस कोर्स के रिगार्डिंग तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। इंस्टा आईडी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं बता दूँ, बिलिस कोर्स के अंदर सी यू टी रिक्वायर नहीं है, ठीक है। आप लोगों के बस खाली सी यू टी यहाँ पे मार्क्स नहीं लगेंगे। अगर आप सोच रहे हो सी यू टी के मार्क्स सिर्फ उनके लिए है जो रेगुलर कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, ठीक है। ड्यू सोल के अंदर सी यू टी के मार्क्स रिक्वायर नहीं है। तो यही अपडेट थी।
बाकी आपकी कोई क्वेरी है आप मुझसे इंस्टा पर पूछ सकते हो। इंस्टा आईडी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।